तो इस वीडियो श्रृंखला का आज हम दूसरा वीडियो डिस्कस करने वाले हैं। मैं हूं doctor Rahul Bagrecha, hair transplant and facial cosmetic surgeon, hair and face surgeon, facial cosmetic surgery centre और हेयर ट्रांसप्लांट सेंटर Pune से। तो इस वीडियो श्रृंखला का आज ये दूसरा वीडियो है जिसमें हम डिस्कस करेंगे इनिशियल hair fall में हम क्या कर सकते हैं। इनिशियल hair fall आपको अर्ली ट्वेंटीज़ में या टीन्स में दिखेगा। अनुवांशिकता से hair fall के कैंडिडेट्स है या hair fall होने के चांसेस आपको अनु अनुवांशिकता से ज़्यादा है। आपको स्ट्रेस है और बाकी सब रीज़न जो हमने पुराने वीडियोस में डिस्कस किए हैं वो अगर आपको है तो आपको hair fall, initial hair fall start होगा। आपने hair fall स्टार्ट होने के बाद अगर ट्रीटमेंट स्टार्ट किए है और आपको पता चल रहा है कि मुझे नॉर्मल से ज़्यादा hair fall हो रहा है, ये पता करने का क्या तरीका है? सिंपल तरीके हैं। आपके बिस्तर पे, तकिए पे ज़्यादा हेयर दिख रहे हैं, आप कोम कर रहे हैं तो कोम में ज़्यादा हेयर दिख रहे हैं, नॉर्मली नहाते हुए आपके सिंक में, आपके ड्रेन में बाल ज़्यादा दिख रहे हैं, या सिर में आप बाल घुमा रहे हैं तो हाथ में नॉर्मल से ज़्यादा बाल आ रहे हैं। ये साइन है आपके hair fall ज़्यादा होने के। ये इस स्टेज में भी अभी आपको गंजापन हो गया है, बाल पतले हो गए हैं, ऐसा नहीं दिखेगा। बालों की डेंसिटी वाइज, लुक वाइज आपको देखने से वो बाल पतले नहीं लगेंगे, लेकिन hair fall हो रहा है ये आपको पता चलेगा। तो आपको ये होने के बाद कुछ बेसिक चीज़ें आइडेंटिफाई करनी है। अगर आप मेल हैं तो आपको देखना है कि आपके आहार में सही चीज़ें हैं या नहीं, पोषक तत्व सही है कि नहीं, आप स्मोकिंग तो नहीं कर रहे हैं बहुत ज़्यादा, स्ट्रेस में तो नहीं है, अल्कोहल कंजम्पशन बहुत ज़्यादा तो नहीं हो रहा है। इसके साथ साथ आप सिर कवर करके तो चला बाहर जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, पर्टिकुलरली जो बाइक चलाते हैं, टू व्हीलर चलाते हैं, अगर वो बिना सिर कवर करे धूप में, पॉल्यूशन में डायरेक्टली जा रहे हैं और फ्रिक्वेंटली अगर आप शैम्पू नहीं कर रहे हैं तो ये सब चीज़ें ऐड ऑन करेगी सिर के स्किन के ऊपर, scalp के ऊपर गंदगी जमने के का ज, जमे जमाने में और इरिटेशन कॉज करने में। इरिटेशन अल्टीमेटली इन्फ्लेमेशन कॉज करेगा और आपके बालों की जड़ों के आसपास इन्फ्लेमेशन होके ब्लड सप्लाई कम होके आपको hair fall बढ़ जाएगा। दूसरे कुछ रीजंस हैं, अगर आप फीमेल्स हैं तो आप देखिए आप में आयरन डिफिशिएंसी तो नहीं है, आपको थायराइड का प्रॉब्लम तो नहीं है। आयरन डिफिशिएंसी बहुत सारे रीजन से हो सकती है, आपके खाने में आयरन की कमी या आपके मेंसेस में, पीरियड्स में आपकी ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो रही है तो आपके डॉक्टर से मिलिए। थायराइड के लिए भी कुछ टेस्ट है जो आपके डॉक्टर आपको बताएंगे। अगर आप पीसीओएस या पीसीओडी से ग्रस्त है तो आप में हार्मोनल चेंजेस होंगे और आप में hair fall बढ़ जाएगा, आपको आपके डॉक्टर से मिलना है।
इन दोनों सिचुएशन में मेल्स और फीमेल्स में कुछ कॉमन बेसिक जो चीज़ें करनी है वो सेम है जो हमने फर्स्ट वीडियो में डिस्कस की है, जो नॉर्मल हेल्थ के लिए। एक चीज़ आपको सिर्फ एक्स्ट्रा करनी है, मेल्स में ये एक्स्ट्रा चीज़ करनी है कि आपको इमीडिएटली आपके डॉक्टर से मिलना है। पहले वीडियो में बताई हुई सारी चीज़ें करने के अलावा आपको डॉक्टर से मिलके मल्टीविटामिन्स, आपको मिनॉक्सिडिल का यूज़ और कुछ कमियां हो आपके न्यूट्रिशन में या बॉडी में कुछ प्रो-, प्रोटीन्स की, विटामिन्स की कमियां हो जो आपके डॉक्टर चेक करेंगे। बहुत कॉमन कमियां होती है vitamin B twelve, vitamin D जो वेजिटेरियंस में पाई जाती है और जो लोग एक्टिव नहीं है, सन एक्सपोजर उनका कम है, उनमें पाई जाती है। उसके अलावा vitamin A, C, D, A, C और ई ये भी इम्पॉर्टेंट है, लेकिन मोस्ट कॉमन जो रीजंस होते हैं विटामिन बी, बी ट्वेल्व और विटामिन डी, इसकी अगर कमी है तो आपके डॉक्टर ये आइडेंटिफाई करेंगे। उसके अलावा उनको कुछ और ज़रूरत लगती है तो वो टेस्ट करेंगे और उन कमियों को पूरा करेंगे। फीमेल्स के लिए आपको आपके गायनेकोलॉजिस्ट या आपके डॉक्टर्स जो फिजिशियन हैं उनसे मिलना चाहिए, आपके हार्मोनल लेवल चेक करने चाहिए और उसके अकॉर्डिंगली आयरन डिफिशिएंसी हो तो आयरन सप्लीमेंट्स, थायराइड डिफिशिएंसी हो तो थायराइड सप्लीमेंट, और अगर आप पीसीओएस या पीसीओडी से ग्रस्त है तो उसके पूरी ट्रीटमेंट आपके फिजिशियन या गायनेकोलॉजिस्ट आपको देंगे। ये सब करने के अलावा आपको बेसिक चीज़ें फिर से करनी है। यहाँ से आगे आप कोई भी ट्रीटमेंट करें, जो फर्स्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया है बेसिक हेल्थ मेंटेनेंस के लिए, बालों की मेंटेनेंस के लिए, वो सारी चीज़ें हमको करनी ही है। इवन ट्रांसप्लांट करने के बाद भी जो ट्रांसप्लांटेड बाल है जो उग गए हैं वो भी नॉर्मल बाल है, उनकी भी केयर करनी है। तो इसके आगे जब भी मैं, मैं कोई भी वीडियो में बात करूंगा तो ये चीज़ बिल्कुल फिक्स है जो मैंने पहले वीडियो में डिस्कस की है कि आपको बेसिक मेंटेनेंस के लिए जो जो चीज़ें बताई गई है वो करना ही है। इसके अलावा अगर आपके डॉक्टर को ये लगता है कि आपको ये सप्लीमेंट्स के अलावा कोई ट्रीटमेंट बालों के लिए स्पेसिफिक करनी है, जैसे पीआरपी ट्रीटमेंट, जैसे लो लेवल लेज़र थेरेपी या कोई और मेसोथेरेपी लोकल ट्रीटमेंट आपको अगर उन्होंने सजेस्ट की है तो वो भी करनी चाहिए। उसके लिए उस लेवल पे आप किस लेवल पे हैं ये पता करने के लिए आपके डॉक्टर कुछ टेस्ट करेंगे। ट्राइकोस्कोपी नाम से एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिससे बालों की जड़ मैग्नीफाई करके देखी जा सकती है। चाहिए तो वो कुछ बायोप्सी, कुछ टेस्ट भी कर सकते हैं। ये अगर आपको टेस्ट करने के बाद आपके डॉक्टर ने सजेस्ट किया है तो वो भी साथ में कीजिए। Thank you.